करोना महामारी के चलते अब फूल उत्पादकों को स्ताने लगी है बेंक से लिए हुए लोन की किस्त देने की बात दिन्यना देभी बिधान सब अक्षित रखे बिकास कांड स्वारगाट की ग्राम पंचाय टालीब अन्य लोगों ने फूल उत्पादन किया हुआ है लेकिन महामारी के चलते सारा कारोबार ठप पड़ा हुआ है जिसके चलते फूल उत्पाद को की दूसरे सीजन की फसल भी तयार हो चुकी है लेकिन फूलों को बेचने की अभी तक कोई बिवस्ता नहीं हो पाई है गोर्तलब हो की ग्राम पंचाय टालीब आसपास के काफी किसानों ने फूलों की खेती अपना रखी है बैंकों से लाख रुपे कर्च लेकर ग्रीन हाउस तयार कर उनमें बिविन महेंगी प्रजातियों के फूलों का उतपादन किया है इनके पहले सीजन की पैदावार करोना लोकडाउन की बेंट चड़ चुकी है अब जब दूसरे सीजन की पैदावार भी तयार हो चुकी है लेकिन इसे दिल्ली बह अन्ने बाजारों में फू कोड़े के धेर में जाती निजर आ रही है फूल उतपादक किसान श्यामलाल का कहना है कि अब बैंक से रिंट चुकाने के नोटिस आने शुरू हो गए हैं उन्होंने कहा इस महामारी के चलते जब उनकी फसल मंडी में नहीं जा रही है और फसल को कोड़े के धेर में फेंक स्कुर्मेटर का ग्रीनाउस है जिसमें मैंने कारनेशन गा रखा था अभी तक मार्केट में कोई माल नहीं गया है तो सारा माल जो है बाहर फैंक रहे हैं धेर में तो अभी आप देख सकते हैं कि हमें बैंकों सो भी चिठियां लग गयाने कि लोन की किस्टे इसकाओ लोन क से गुजारस करेंगे कि हमें सहीता रासी दी जाएंगा